इस तरह चोटे से ब्लॉग में बहुत कुछ होने वाला है हलो एब्रिवान वेलकम बैक कैसे हैं आप सब तो अभी हो रही है यह नाइट टाइम क्लीनिंग रूटीन मतलब खाना वाना अभी हमने खाया नहीं है तो मैंने क्या किया कि पहले जो कुछ भी बर्तन जो कुछ भी था ना पहले तो वही धो लिए और उसके बाद फिर में क्या गैस को भी साफ कर लेती हूं अगर सारी चीज़ें अपने जगह पे और साप सुत्री मिलती है ना तो काम करना थोड़ा सा इसी हो जाता है और इसे भी सुबह के टाइम पर बहुत जादा ठंड होता है पानी बहुत जादा होता है हर एक चीज़ ठंडी होती है तो अगर सब कुछ सई से है तो सई रहता है और वो भी आज बंदला ने खुद बनाई है क्योंकि मैं हूँ बीमार तो यह मसालिव गड़ा कम डालती है ना तो मैंने का यार आज का दिन बना दें इन्होंने बोला कि साधा खाना खाना है तो साधी में सबसे साधा होता है दाल चावल कितना मजाता है यह करने कि अबने कि अधिनल यार्लम पाश्चा अलब दाल जान वो गजाता है थे लो पासा अधिक जितना खाना होगा न खुत ना यह फ मुटना खाना इंडान है नहीं आट नहीं है लेडी मेट बना दिया क्या बात है बंदना बंदना मेट नहीं है क्या बात है क्या बात है बंदना आज में सुच्चा की बोलते हैं कि हमें रोटीसबजी देते हैं विपकुछ अलग अटके देते हूं आज में अदया प्रांट इनी मनाया कि मिले पास देशी के शीए नहीं था अच्छा अगश्चा अगर दूसरे के रोख निकाले ने आपके शीए निकालते हैं अब कल तक ह मैंने सोचा था सुबा उर्ते आलू के परांठे बना दूंगी लेकिन देसी गीत था नहीं इसलिए फिर मैंने थोड़ा रेडी में ठीक काम किया फुल के बनाए और इसके बीच में ये रोल बना दिये फिर रोटी रोल ये मेरे लिए बन रहा है अर्चुन की जाल का काड़ा ये बना कुछ काड़ पीरी है वन नहीं बताएगे कॉंसा काड़ है और इसमस्चे मजा है क्या मज़ा देर जूस पीरी अचे काड़ पर privilege करने मैं अ मैंने सचांकि वर्जुन की छाल का वकाड़ पीरी आँ और मजा या पार्ष ऑंदब नहीं ज़े जूस लेलेने उसने औ इसके बाद बस दूसरे चैनल के लिए एक वीडियो बना है और बाकि आप लोगों के साथ मैंने बात कर ली थी ब्लॉग बना करके तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा होगा अवजेंसी के बारे में आप लोग पूछ रहे थे तो वह चीज हमने आपके साथ डिसकस की है पूरा ब्लॉग बनाया है तो आप देखेगा पका और उसके बच्चों के स्पेशली जो हूड़ी वगारा है स्वेटर्स नहीं वह सूखती नहीं तो बस सुभा उठते ही पहले सबको लगा दिया यहां दूप में सूखने के लिए मैं अपने बालों में लगा रही तो यहां पर हरी मिर्चे साथ में कड़ी पत्ता यह सब मैं ऑईल मे चिल करके जो ले के आते हैं खाने के लिए चिल के वाली तो वह वाली थोड़ी से हलकी सी रोस्ट की थी और अभी पोहा बन गया है तो इस पे मैंने यह थोड़ी सी चीनी डाली मतलब अगर एक चमच चीनी आप डाल देता है तो टेस्ट बहुत ही अच्छा सा आ जाता है औ पर फिर एक बार फिर से इसको चला लिया क्योंकि अच्छी तरह से मिक्स होई नी थी गैस भी मैंने लो पे रखी हुई है और जब यह सारा कुछ एक बार मिक्स कर लूँगे अच्छी तरह से फिर उसके बाद उपर से में इसमें नीम्बू डालूंगी चिनी मैंने पहले जाल दी थी यहारा धनिया काटके डाला और एक दम बिल्कुल ड्राइ अलग अलग सा अच्छा लगता है बच्चों को आज बच्चों की स्पेशल डिमांड थी तो इनके पापा स्पेशली लेकर के आये माला घर में था नी पोहा क्योंकि जादा हम लोग पसंद करते नहीं तो फिर आज बतानी कैसे बच्चों ने बोला फिर मैं कि चलो इनकी डिमांड से आज रेडिमेट यही खा लेते हैं तो नीम्भू मैंने उपर से नी चोड़ा और सबने हमने यह खाया चाय के साथ इसके अलावा यह रिखिया आज बदीदेव ना कल यह शाम को लेकर के आय बढ़ती है तो उन्होंने बुला था कि यह ऐसा करना नी बढ़ेगा लेकिन ऐसा नहीं था पतीदेव ने मेरे साथ बहुत शर्त लगाई थी मैंने बुला था मैं कि ऐसा करना पड़ेगा और फिर मैंने न मालब अभी चांट रही हूं उपर उपर से इसको तोड़ रही कड़ाई चड़ादी यसमें सरसो का और ये काट रही हूं तो मैंने लंबे-gen लंबे करके प्यास डाले और ये कुछ इक सबस्यासी होते हैं जिसमें लंबे-लंबे प्यास उच्छे लगते हैं तो मैंने थोड़ा ज़्यादा ले लिए रूर 7 रखदी धिये हैं ये पहाड तो यहां पर मैंने वस फिर काट करके अलू भी डाल दिये इसी में मनलब एक साथ जब आप इसको डाल देते हो अच्छा से ऑईल में यह पकते हैं तो टेस्टी बनती है सब्जी बहुत ही जादा और मुंग्रे तो पती देव के बहुत फेवरेट है मैं कि अच्छी सी बननी अच्छी एक दम टेस्टी वाली सब्जी क्योंकि सब्जी यही बनाते है और मैं मसाला कम यूज करती हूं लेकिन मैं पकाती हूं बिल्कुल लो फ्लेम पर तो फिर आटोमेटिकल सब्जी बहुत हादा टेस्टी बन दिया और यह मेरे साथ शर्त लगाते हैं कि यही पकाद रिए टाली में थोरी सी लाल मिर्च दाली और बस बिल्कुल जासी चम्ञ के करीब मैं मसाला डाला है मिक्स कर यह paar ही मिक्स मसाला है न हमारे पास ही यह जो डेगी में प्लूच अच्छा सा प्लौर आज़ता है न मतला कि क्या ही वहलू जैसे हरे स्थु ज्मार Zweirty मृ कि安 ि साथ मैं अपना बाकी का काम करती चलूंगी किचन का तो मैं क्या रोटी बना ले ती हूह फटाफट से फिर पता क्या होता है कि बाकी कामों में लग जाते है लगे तो फिर यह सब संडे का धीन ही कुछ आई साही सा भाता हुँ कि सफाही सई बेल नहीं मिलती तो फिर मैं क्या रोटी बनाने में फिर टाइम लगता है इसलिए मैं क्या फिर बच्चे जित करने लगते हैं तो रोटी बना करके रख देती हूं और फिर जो बोलेगा कि अच्छा भूख लगी है तो उनको देती चलूंगी तो मैंने रोटी भी बना ली और इसके बाद फिर लगी मैं सफाई का काम करने क्योंकि बच्चे आज पूरा दिन घर पे ही रहने वाले हैं तो मैंने बार बार दोड़ेंगे खराब करेंगे चीजों को पहले बच्चे को नहीं बातरूम साथ में यह बहुत है फिर मैंने सब्समीं के रखा लगा लिती हैं तो मतलब एक रसम होती है की चनी लेकर के आते हैं तो मैंने हमारे इधर आए तो मैं क्या उफटाफर से क्योंकि खाना खाके वला आये हैं हम लोग तो मैं के चाय के साथ ही कुछ पोगा ही मुझे सूजा क्योंकि सुपा से आज पोगा ही बनता जा रहा है तो मैं आपको दिखाती हूँ कि क्या लेकर के आते हैं तो यह लेकर क्याता है चने मतलब भिगो करके काले चने और साथ में यह नारियल है नारियल के साथ दुरूब भी बंदी रहती है फूल होते हैं और स्वाग्य और उसके अंदर कुछ पैसे होते हैं वह आपने देख लिया बाकि शक्कर है और लड्डू है तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब को बटन जलूर दबा दीजेगा इसी तरह के और भी अच्छे वीडियो के लिए तो आज के लिए वीडियो को करने यह पेंट वेते हैं नेक्स वीडियो में ओके नमिश्कार बबाई